नमस्कार, न्यूज़ अठारह के चुनावी नुक्कड़ कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। रतलाम से मैं हूं सुधीर जैन और अभी हम खड़े हैं रतलाम के डालू मोदी चौराहे से, जहां से आज हम शुरू करेंगे न्यूज़ अठारह की चुनावी नुक्कड़ का यह कार्यक्रम। चूँकि रतलाम का ये वही चौराहा है जहां से रतलाम शहर की राजनीति शुरू होती है। यहाँ सुबह से शाम तक के चाय और जो पान ठेले है वहाँ पे जो नेता है, जो कार्यकर्ता है और जो जनता है उनकी भीड़ लगती है। और आइए हम लोगों से ही जानते हैं कि क्या उनके मन में है, कितना जनता की कसौटी पर रतलाम के नेता खरा उतरे हैं और क्या उनके मन में चुनाव को लेके। तो पान वाले भैया है, हजारों लोगों को रोज पान खिलाते हैं। दादा, क्या दो बड़े मुद्दे हैं जिनको लेके इस बार आप भी वोटिंग बूथ वोट देने के लिए पोलिंग बूथ तक के जाएंगे, क्या लगता है आपको?
शहर में विकास तो बढ़िया हो रहा है, सब दूर रोडें वगैरह सब बन रही है, लाइट वाइट की सुविधा भी अच्छी है और बाकी नई नई योजनाएं निकाल रहे हैं shivraj singh जी। लाडली बहना योजना है, उसके अलावा भी बहुत सारी किसानों के लिए योजना जो है वो अच्छी चल रही है।
अच्छी चल रही योजना है। दादा आप बताएं, आप भी रोज जाते हैं यहाँ मुझे लगता है पान खाने के लिए, क्या लगता है इस बार रतलाम में क्या होगा?
bjp होगी और क्या, और पूरे प्रदेश में और पूरे देश में bjp.
क्यों ऐसा क्यों ऐसा क्यों ऐसा?
काम अच्छा हो रहा है, नेता अच्छा मिला है तो काम अच्छा हो रहा है। भारत के मुद्दे हैं, विदेशों में उठाना है, वो अच्छे तरीके से कर रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी, तो बढ़िया है।
शहर में काम हुए ऐसा भी कहना लोगों का। ये है रतलाम की चुनावी चौपाल और चुनावी जमघट। यहाँ पे रोज़ दर्जनों नेता यहाँ पे आते हैं रतलाम में, अपनी बातें करते हैं। और सिर्फ ऐसा नहीं कि किसी पॉलिटिकल एक ही पार्टी के लोग यहाँ पे दिखते हैं, यहाँ पे bjp हो या congress हो, हर पार्टी के लोग यहाँ दिखते हैं। और ये वो चाय की दुकान है जहाँ पर रोज़ ये नेता जुटते हैं, चाय की चौपाल यहाँ लगती है, चाय की चौपाल सजती है। दादा आप ही से बात करते हैं। दादा क्या लगता है इस बार रतलाम विधानसभा चुनाव में क्या लगता है आपको, क्या मुद्दे होंगे और कितना काम हुआ शहर में?
शहर में तो बहुत काम हो रहा है अभी। क्या कश्यप जी काम करवाना है अभी बहुत। क्या अभी अच्छा चल रहा है, bjp का ही जोर लग रहा है।
ये चुनावी चौपाल यहाँ सज गई है। महेंद्र भाई विपक्ष में है और महेंद्र कटारिया शहर congress के अध्यक्ष है। चाय पीने आप रोज ही आते हैं यहाँ पे?
बिल्कुल, मित्र मंडल यहाँ रहता है और कभी कभी जैसा समय मिलता है, अवसर मिलता है, वैसे मैं यहाँ आ जाता हूँ, क्योंकि राजनीतिक रूप से भी एक महत्वपूर्ण चौराहा है यहाँ पर और सभी मित्र मंडल यहाँ पर रहते हैं।
क्या लगता है ऐसे कौन से चार बड़ी गलतियां मैं कहूँ या चार बड़े ऐसे काम मैं आपसे कहूँ, ये चार ऐसे कौन से बड़े मुद्दे हैं जिनको लेके इस बार आप जनता के बीच में जाएंगे?
भारतीय जनता पार्टी के और विगत कार्यकाल में अपने आप को ठगा सा महसूस कर रहा है। सबसे बड़ा मुद्दा जो रतलाम में ज्वलंत मुद्दा है आज की स्थिति में, वो है बेरोजगारी का। रतलाम शहर एक धीरे धीरे बड़े गांव में परिवर्तित होने जा रहा है। धीरे धीरे ना उद्योग धंधा, पिछले पंद्रह साल के कार्यकाल में विधायक जी द्वारा एक भी, भारतीय जनता पार्टी सरकार द्वारा विधायक द्वारा एक भी कोई नया उद्योग यहाँ पर रतलाम में नहीं लाया गया। ये बहुत बड़ी रतलाम की दुर्भाग्य विडंबना है। रतलाम का युवा बेरोजगार पलायन कर रहा है, दूसरी जगह नौकरी ढूंढ रहा है, अवसर ढूंढ रहा है।
bjp के कुछ नेता हमारे साथ है, महामंत्री है प्रदीप उपाध्याय। प्रदीप भाई, बहुत बड़ा आरोप लगता है हर बार इस बात को लेके कि रतलाम में उद्योग नहीं आया है, उद्योगपति खुद यहाँ के जो विधायक है, क्या कहना चाहेंगे, उद्योग नहीं आया है और क्या प्रयास आपने किया उसके लिए?
उद्योग जो पहले जितने भी उद्योग थे वो टोटल बंद हुए congress के कार्यकाल में। पहले congress से पूछे कि जो जितने भी उद्योग थे, सज्जन मिल हो के जे वी एल हो के जितने भी हो, जो भी उद्योग थे वो सारे ही बंद हुए हैं congress के कार्यकाल में। और उद्योगपति है हमारे विधायक जी, और ऑलरेडी उनका उद्योग पहले से लगा हुआ, कोई विधायक बनने के बाद उन्होंने बदनावर में विधायक वो डाल दिया उद्योग, ऐसा नहीं है। और बड़े उद्योग की बजाय सरकार ये चाहती है कि छोटे छोटे लघु उद्योग के माध्यम से काम दिया जाए। और जो बेरोजगारी की बात करें तो इस प्रकार की कोई बेरोजगारी नहीं है। आप सौ दो सौ पाँच सौ लोग भेजो ना, वहाँ इपका में काम के लिए आ ही नहीं रहे लोग, परेशान होते बुला बुला के। खुद महेंद्र जी से पूछ लीजिए आप।
आपका कहना है कि बेरोजगारी नहीं है, रोजगार है, लेकिन लोग काम करने नहीं आ रहे थे ना, बेरोजगारी बड़ा मुद्दा।
भैया, बेरोजगारी के विषय में मैं ये कहना चाहूँगा कि रतलाम में नमकीन क्लस्टर में लगभग लगभग बीस उद्योग लग चुके हैं जो लघु उद्योग है। और अब ये जो क्षेत्र है यहाँ पर लघु उद्योग की आवश्यकता है, उस अनुरूप यहाँ पर काम चल रहा है। और जो औद्योगिक निवेश क्षेत्र बन रहा है वो लगभग लगभग उस क्षेत्र उसमें लगभग लगभग तीन से चार हजार लोगों को रोजगार, प्रत्यक्ष रोजगार मिलेगा।
congress के प्रवक्ता है सुजीत भाई, क्या लगता है किस रूप में देखते हैं बेरोजगारी को लेकर भाजपा ने क्या शहर में काम किए हैं?
नहीं, बेरोजगारी को लेकर तो भारतीय जनता पार्टी ने कोई ऐसे कदम नहीं उठाए जिसके बारे में कहा जा सके। अभी तो रतलाम की विडंबना है कि हमारे पास शिक्षा के स्तर में ही हम बहुत पीछे हैं। और जहाँ तक उद्योग की बात है तो नमकीन क्लस्टर भी कितने सालों से चला आ रहा है, आप उसको देख लो कि क्या स्थिति चल रही है। भारतीय जनता पार्टी को राजनीतिक मतभेद से ऊपर उठ के सबको साथ लेकर इस ओर प्रयास करने चाहिए थे और निश्चित रूप से रतलाम में अगर उद्योग नहीं आएगा तो बेरोजगारी और बढ़ेगी।
बेरोजगारी बढ़ेगी। आप बताएं, आप शहरवासी है, क्या दो बड़ी उपलब्धियां हैं रतलाम शहर में जो स्टैंडिंग विधायक है उनकी, और क्या दो बड़ी समस्याएं हैं?
कई सालों से रतलाम विकास में पिछड़ा हुआ था। धीरे धीरे मूलभूत सुविधा रतलाम को विधायक जी के और महापौर जी के नेतृत्व में मिल रही है। एक बड़ी पीढ़ी जिसने शहर को कभी विकसित नहीं देखा, वो धीरे धीरे फोर लेन भी देख रही है। रही बात उद्योगों की, तो एक बेसिक ज़रूरत है, जब उद्योग को मिलेगी वो धीरे धीरे हो रही है और भविष्य में उम्मीद है कि एक बड़े उद्योग या नौजवानों को रोजगार के अवसर मिलेंगे।
मेरी निगाह में तो कोई काम ऐसा नहीं लग रहा, सिर्फ नमकीन क्लस्टर का और इसका हुआ है, बाकी कोई काम ऐसा हुए नहीं है जिससे कि लोगों को रोजगार मिले।
समस्याएं क्या है, दो बड़ी समस्याएं?
समस्या यही रोजगार की है, रतलाम में रोजगार नहीं है।
समस्या ये है कि यहाँ का जो राजनीतिक परिदृश्य है वो अपने आप को स्टेबल नहीं कर पा रहा है। एक्चुअल में जो अपोजिशन है वो अपोजिशन ना तो नगर निगम का जो पार्षद दल है उनका कोई भी सदस्य रतलाम की कोई समस्या उठाने के लिए तैयार नहीं है। आम जनता तो उद्वेलित है, लेकिन विपक्ष का जो काम है वो विपक्ष अपना काम ईमानदारी से कर ही नहीं पा रही है।
विपक्ष का काम ईमानदारी से नहीं हो पाता है, विपक्ष का काम ईमानदारी से नहीं हो पाता है, ना नगर निगम में जनता के मुद्दे उठते हैं, ना प्रदेश में जनता के मुद्दे उठते हैं। कुछ लोगों के यहाँ प्रश्न सवाल आए हैं।
नहीं, निश्चित तौर पर अब ये हो सकता हो किसी दल से समर्थित होकर इस प्रकार की बात करें, विपक्ष अपना काम पूरा कर रहा है और हम लोग जो मुद्दे हैं लगातार जनता और आप लोगों को प्रेस के माध्यम से लगातार उठा रहे हैं।
ये आप जो विकास की बात कर रहे हैं, सबसे बड़ा सीवरेज लाइन देख लीजिए आप, पूरे शहर में सीवरेज सीवरेज लाइन से
सारे नागरिक परेशान हैं। तीन सौ पैंतालीस करोड़ का जो bjp सरकार ने, भाजपा सरकार ने जो सीवरेज लाइन का जो किया, आप देखिए पूरे नागरिक, आम आदमी परेशान है।
क्या लगता है सीवरेज रतलाम शहर के लिए सही है या गलत है, या फिर क्या कारगर साबित होगा रतलाम शहर के लिए? आपने भी आपत्ति उठाई थी कई बार इसमें।
सीवरेज योजना शहर के लिए तो कारगर है और हितकर है, पर सीवरेज योजना जो बनी थी और उसके बाद उसमें जितने प्रकार के परिवर्तन हुए, उन परिवर्तनों को सही तरीके से यदि व्यवस्थित तरीके से किया जाता तो निश्चित रूप से सीवरेज में इतनी शिकायतें जो आ रही है वो नहीं आती। अब जो निर्माण कार्य करने वाली जो कंपनी है उसके ऊपर जिस प्रकार की मॉनिटरिंग जितनी सख्ती से होना चाहिए थी और जिस प्रकार का क्वालिटी का उत्पादन होना चाहिए था वो नहीं हो पाया। निश्चित रूप से उसमें कहीं ना कहीं मॉनिटरिंग की कमजोरी रही और उसी का खामियाजा आज हमको आ, मतलब दुष्प्रचार के रूप में देखने को मिल रहा है।
खामियां रही कहीं ना कहीं कंपनी की। सर, सीवरेज प्रोजेक्ट बड़ी समस्या रतलाम शहर की।
सीवरेज का जो भी एजेंसी थी उसने जो जिस प्रकार से डागा जी ने बोला कि जिस प्रकार से मॉनिटरिंग होना थी उस मॉनिटरिंग नहीं हुई है, पर कुछ कुछ जगह जहाँ तकलीफ है तो वापस से सीवरेज वालों के उस पर सुधार किया जा रहा है।
सीवरेज का काम जब शुरू हुआ था, जब डेढ़ वर्ष congress की सरकार रही, उसके बाद कोरोना का काल रहा, उसके बाद जब हमने देखा कि इसमें कुछ कमियां हैं तो माननीय विधायक जी के माध्यम से, माननीय महापौर, जब हमारी निगम परिषद बनी तो हमने सख्ती दिखाई है और लगातार हम उस पर काम कर रहे हैं। और मुझे लगता है कि सीवरेज से हम लोगों को बहुत जल्दी ही लाभ होगा और ये जितनी समस्याएं हो रही हैं जल्दी समाप्त हो जाएगी।
सीवरेज से बिल्कुल भी लाभ नहीं होगा। आप इसका बेसिक चीज समझ लिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही और सीवरेज आया, कितने ट्रीटमेंट प्लांट थे? छह, छह को घटा के कर दिए दो। रतलाम के अंदर किसी भी हिसाब से सीवरेज सक्सेस नहीं रहेगी। कमिश्नर ने पहले कहा था कि बारिश का पानी उसमें नहीं आएगा जब तक लाइन चालू नहीं हुई है। पूरा रतलाम शहर में आप देख लो सीवरेज पूरी ओवरफ्लो हो रही है। तो ये तो योजना यही फेल हो गई है जब उसमें बारिश का पानी आ रहा है।
सीवरेज योजना जो है ओवरफ्लो है और फेल हो गई है पूरी तरह से, ऐसा कहना है congress लोगों का। आप भी है तो बताएं पानी को लेके क्या स्थिति है रतलाम शहर में?
पानी को लेकर ये स्थिति है कि शहर के अंदर विगत बीस वर्षों से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और हमेशा बोलते आए हैं कि प्रतिदिन पानी देंगे, परंतु ये ऐसे झूठे लोग हैं कि जनता को ठगा जा रहा है और पूरे महीने का पेमेंट ले रहे हैं। प्रोजेक्ट के नाम पे अभी बताया गया है कि सेकंड शहर अमृत योजना का सेकंड पार्ट लिया है इतने करोड़, बहत्तर करोड़ का, परंतु ये भी केवल भ्रष्टाचार नाम के नाम पे चढ़ा जाएगा। पिछली बार भी करोड़ों रुपए खर्च हुए हैं पानी के नाम पे, परंतु वो कहीं दिख नहीं रहा है। और अभी भी जो योजना लाए हैं ये केवल कागजी है, पब्लिक को इससे कोई फायदा होना नहीं है।
अमृत योजना पार्ट टू कागजी है, ये कहना है इनका। अमृत योजना जो आई है पार्ट टू कागजी है पूरी तरह से। और बाकी पानी की समस्या तो है, आप मानते हैं इस बात को, पानी की समस्या है रतलाम में?
बड़ी समस्या है, उसकी व्यवस्था की जा रही है। अभी मोटर पंप भी मंगाए नए, वो भी लगाए गए हैं। और मेरा तो ये कहना है कि जब पानी की समस्या है, सीवरेज ये कह रहे कि वो लाइन वो अपने अमृत योजना की फेल हो गई, congress में विपक्ष के नेता हैं ये, तो congress में वहाँ सदन के अंदर मुद्दे क्यों नहीं उठाते हैं ये?
भारतीय जनता पार्टी के मित्रों से बोलो कि परिषद के नए गठन होने के बाद परिषद बुलाई कितनी बार है? हमारे महापौर जी और भारतीय जनता पार्टी के शासन काल के जो कर्ता धर्ता है, ये परिषद बुलाने से डर रहे हैं। एक परिषद बुला के जबरदस्ती परिषद को खत्म कर दी गई।
आठ महीने हो गए परिषद होती नहीं है। महापौर को लिख के देते हैं, वो कभी करता नहीं है मीटिंग, बैठा रहता और कोई काम करता नहीं है, जनता के लिए कोई काम नहीं करता।
महापौर जी जो है परिषद नहीं बुलाते हैं। महापौर जी, पूर्व महापौर जी परिषद नहीं बुलाते, आरोप है आपके ऊपर, आपकी सरकार के ऊपर।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, परिषद समय समय पर बुलाई जाती है। मैं जब महापौर था तो पूरे कार्यकाल में सब परिषद बुलाई गई है और वो भी वर्तमान में भी महापौर आवश्यकता अनुसार जिन प्रस्ताव आते हैं, क्योंकि नए नियम आजकल आ गए हैं, बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो परिषद में लाने की आवश्यकता होती तभी परिषद बुलाई जाती है।
जनता से भी थोड़े सवाल लेते हैं। दादा आप बताएं, दो बड़े काम शहर में और दो बड़ी समस्या शहर की।
सबसे बढ़िया मेडिकल कॉलेज एक तो, और एक एटलम।
और दो समस्या,
समस्या तो बारिश की छोटी मोटी चलती रहती है,
छोटी मोटी समस्या चलती है। आप बताएं, आप तो congress के बड़े नेता है, क्या कहना चाहेंगे भाजपा के शासनकाल को लेकर आप?
देखिए, अभी आपके सामने भाजपा के नेता कह रहे थे कि रतलाम में पानी की कोई कमी नहीं है। भाई, रतलाम शहर की जनता को अवैध कॉलोनियों के जो अभी कनेक्शन जोड़ दिए गए, आपने कोई शहर में कोई पानी की नई टंकी नहीं बनाई जिसमें पानी की व्यवस्था और वो कॉलोनियों में सुचारू रूप से पानी मिले। डोलावा डैम पे आपने देखा कि अभी पानी की कितनी कमी आई और दो दो तीन तीन दिन पानी छोड़ के मिला।
चूँकि शहरीकरण बहुत तेज़ी से हुआ है और हमारी जो व्यवस्थाएं थी वो पुराने समय से चली आ रही थी। अभी महापौर जी ने पाँच करोड़ के लगभग लगभग विधायक जी और महापौर जी ने पाँच करोड़ के पंप नए खरीदे हैं, जिसके माध्यम से हमारे शहर में लगातार पानी मिलेगा और बारह टंकियाँ लगभग बारह टंकियाँ रतलाम में नई बनने जा रही है और सत्तर करोड़ की लगभग लगभग पाइपलाइन नई डलेगी, जिससे पानी की समस्या बिल्कुल समाप्त हो जाएगी।
वार्डों के अंदर छोटे सी बरसात के अंदर भी आए दिन समस्या आ रही है, भयंकर परेशानी है, स्टाफ है ही नहीं। और जो जल प्रदाय की व्यवस्था कह रहे हैं कि हमारे पास पर्याप्त पानी है, ये झूठे लोग हैं। जनता को झूठी बातें कर कर के आज इस प्रकार से भ्रम फैला रखा है, केवल भगवान के नाम के ऊपर वोट ले रहे हैं।
भगवान के नाम पे वोट ले रहे थे, शहर में विकास कार्य कहीं ना कहीं अधूरे आपको लगते हैं या फिर काम हुए ही नहीं? आपको क्या लगता
हुए ही नहीं काम, विकास हुआ ही नहीं। अब अभी तक अपने धंधे चला रहे थे, उनको उजाड़ के और पत्ते काट दिए उन्होंने, वो झाड़ काट जैसे अनेक पक्षी मर गए। कौन सा विकास दिख रहा था?
है? विकास नहीं हुआ महापौर जी, शहर में विकास नहीं हुआ, congress का आरोप है।
नहीं नहीं, madhya pradesh सरकार के मार्गदर्शन में और राष्ट्र भारत सरकार के मार्गदर्शन में निश्चित रूप से देश शहर में अनेक काम हुए हैं, सड़कें बनी है, दूसरे नए निर्माण कार्य बहुत हुए हैं, विकास बहुत तेज़ी से हुआ है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आज के दस साल, पंद्रह साल, बीस साल पहले का रतलाम देखो और अभी का रतलाम देखो, बहुत चेंज है।
विकास नहीं हुआ है शहर में।
विकास चारों तरफ विकास के काम चल रहे हैं और जिस प्रकार से ये बोल रहे हैं अभी गोल्ड कॉम्प्लेक्स का काम चल रहा है और ये बोल रहे हैं कि पेड़ काट दिए और पक्षी मर गए, तो मैं इन congress के भाइयों से पूछना चाहता हूँ कि उसका जो सब कॉन्ट्रैक्टर है वो congress का कार्यकारी अध्यक्ष है, जब उससे पूछो कि पेड़ कैसे काटे और कैसे पक्षी मरे।
बड़ा आरोप, बड़ा आरोप है congress के कार्यकारी अध्यक्ष है, उन्होंने पेड़ कटवाए।
देखो, उसका वो व्यवसाय है। कोई अगर व्यक्ति, ये तो भाई चेतन कश्यप को सोचना था कि जिस फर्म को लाए हैं और जब वहाँ सैकड़ों वृक्ष थे, क्यों उस प्राइवेट गोल्ड कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए जगह उनको उपलब्ध करवाई गई? वो तो ज़मीन बेची गई है। शहर के अंदर झूठी बात फैलाई जा रही है। गोल्ड कॉम्प्लेक्स एक प्राइवेट व्यक्ति बनाकर यहाँ की जनता के अन्याय करेगा, कोई शासकीय योजना नहीं है, वो केवल उससे पैसे लेके और कोई विकास के नाम पे ढकोसला है।
पच्चीस करोड़ की योजना आरोप है कि वो धरातल पे दिख नहीं रही है, गुम हो गई है।
U I D S M की योजना बत्तीस करोड़ रुपए की थी और वो पूरी हो चुकी है। रतलाम में जो दो लाइन से पानी आ रहा है तो कैसे आ रहा है?
मैं पूरी परिषद जो मेरे कार्यकाल में थी वो और वर्तमान परिषद सबको साथ में ले जाकर पूरा धोलावाड़ में जहाँ से रॉ वाटर शुरू हुआ और योजना शुरू हुई है तब से लेकर ये ये खुद वहाँ मेरे साथ थे मौजूद आ, काम में, परिषद में मेरे वहाँ धोलावाड़ में मोरवानी में परिषद बुलाई थी और वहाँ ये खुद मौजूद थे।
इनको लेके नहीं गए थे पार्षद है, इनको लेके नहीं गए।
कांग्रेस के बाईस पार्षद थे उस वक्त और सारे मौजूद थे।
विकास को लेकर बहुत सारे सवाल हैं यहाँ पे कांग्रेस के मन में, विकास हुआ नहीं है, अच्छा काम भी अधूरे हैं, तो काम क्या चुनाव के पहले पूरे हो जाएंगे? बहुत से काम
पूरे हो जाएंगे। बीस पिछले नौ वर्षों में माननीय विधायक जी के जब से विधानसभा जीते हैं, नौ वर्षों में दो हज़ार करोड़ के काम हुए हैं कुल मिलाकर। आप चारों तरफ शहर की चारों ओर शहर की चारों ओर में फोर लेन देखिए आप, आप मेडिकल कॉलेज देखिए आप, और इसके अलावा अभी आंतरिक रोडों का जो काम चल रहा है, जो कायाकल्प के माध्यम से सीवरेज रोड काम चल रहा है, ये रोड अभी नहीं बनी है। और पूरे क्षेत्र में सभी वार्डों में बिना पक्षपात के, कांग्रेस हो या bjp, कोई भी वार्ड हो, सारी जगह विकास के काम चल रहे हैं और रोडों का काम निरंतर चल रहा है।
बिना पक्षपात के काम है, तो आप बताएं दो बड़े काम और दो बड़ी समस्या शहर की।
शहर में विकास हो ही रहा है, कांग्रेस का तो आ, काम है आरोप लगाना। और गोल्ड कॉम्प्लेक्स बन रहा है शहर में, कितनी बड़ी योजना है, माननीय विधायक जी बनवा ही रहे हैं।
दो बहुत बड़े काम यहाँ पे हुए हैं। ये रतलाम के अंदर सबसे ज़्यादा आज तक कभी भी फोर लेन का काम नहीं हुआ है जितनी फोर लेन रतलाम में बनी है। उसके साथ साथ लाइटिंग का काम भी किया है उन्होंने। दूसरा सबसे बड़ा काम जो हुआ है यहाँ पर मे, मेडिकल और एजुकेशन के अंदर, एजुकेशन के अंदर भी रतलाम में बहुत सारे राइजिंग स्कूल बने हैं और जो स्कूल बन गए हैं वो संचालित भी हो रहे हैं।
कोई भी निर्माण कार्य जब होता है तो उसमें समय लगता है। अपन मकान भी बनाते हैं तो एक वर्ष का समय लगता है। जब अपन निजी तरीके से बनाते हैं तो शासकीय रूप से कोई प्रक्रिया में होने में टाइम लगता है। अभी मेरे माननीय साथियों ने जो आरोप लगाया है, मुझे लगता है कि आँख बंद कर लेते हैं तो कुछ अंधेरा ही नजर आता है और जब आंखें खोलते हैं तो विकास चौमुखी दिखता है। मुझे लगता
आग बंद करके आप लोग शहर के विकास देखते हैं, आग बंद करके आपको विकास नहीं दिखता है।
देखो, ये सब अभी इनके हरे चश्मे लगे हुए हैं विकास के, ये सब झूठे लोग हैं और शहर की जनता भुगत रही है। आज विकास के नाम पे देखो आप, केवल रोड बनने से कोई विकास नहीं हो जाएगा। आप सरकारी स्कूल देखो जाकर, वहाँ बच्चों को अपनी क्लास में जाने के लिए विनोबा स्कूल में जाइए आप, देखिए कि उसकी क्या दुर्दशा हो रही है। आप शहर के कई शासकीय स्कूल है जहाँ बच्चे अंदर जाने के लिए घबराते हैं, पानी भरा हुआ है। तो ये विकास नहीं है, केवल रोड बनाने से शहर का विकास नहीं हो जाएगा।
जो आरोप लगे हैं कांग्रेस कांग्रेस लगा रही लगातार आरोप कि विकास नहीं हुआ है, कितने सहमत हैं आप?
ये ये जो आरोप आप देख रहे हैं कि शहर में जितनी रोडें बनाने का दावा कर रहे हैं वो सब रोडें उखड़ चुकी है बाजार में। आम जनता व्यापारी परेशान है, वो उसकी बात नहीं कर रहे हैं, वो विकास की बात कर रहे हैं।
कौन सा विकास? जहाँ पार्षदों को बोलने की आज़ादी नहीं, परिषद में अपने क्षेत्र की समस्या नहीं उठा सकते, परिषद बुलाते नहीं है, अधिकार महापौर को दे दिया, करोड़ों के भ्रष्टाचार हो जाए, टेंडर करा दे, सिंगल टेंडर हो जाते हैं रतलाम से नगर निगम में, और बात उठाने जाते हैं तो भ्रष्टाचार की बात करते हैं। सिंगल टेंडर का नियम है क्या?
सिंगल टेंडर हो जाते हैं नगर निगम में, भ्रष्टाचार कर रहे हैं आप लोग।
कोई भ्रष्टाचार नहीं, सारी तरफ विकासों के काम चल रहे हैं। और मैंने पहले भी बोला कि अगर भ्रष्टाचार चल रहा है तो आप congress विरोध क्यों नहीं कर रही इसका?
काफ़ी शिकायतें कर रखी है, उसके परिणाम आएंगे कुछ दिनों बाद। इनकी लगातार सब सूचना के अधिकार में ले लेकर जानकारी और शिकायतें हो रही हैं ऊपर, दो चार महीने महीने के अंदर इसका रिजल्ट आएगा।
आप शहर की कई सड़कें देखिए, स्थिति बनी है, वो अभी अभी छह महीने भी नहीं हुए हैं।
जो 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 सड़कें उखड़ी है उन ठेकेदारों के पेमेंट रोके गए हैं, जिन्होंने खराब काम किया है उनके पेमेंट रोके गए हैं और बाकायदा तीन साल का मेंटेनेंस का है उसमें, तो उसमें कोई भ्रष्टाचार वाली बात नहीं। जब वो मेंटेनेंस करेगा ना, नहीं तो नहीं करेगा तो उसकी राशि जो जमा है वो जमा हो जाएगी, उसको रात साथ किया जाएगी।
मेंटेनेंस कहाँ हो रहा है? मेंटेनेंस कहाँ हो रहा है? स्कूली शिक्षा को लेकर आरोप लगे हैं,
भाई साहब, इकतीस करोड़ का सीएम राइज स्कूल मथुरी में बनने जा रहा है, जो लगभग लगभग प्रस्तावित होके अब पास भी हो गया है। तो मुझे लगता है कि ये सबसे बड़ी एक योजना हमारे यहाँ रतलाम में पास हुई है, इकतीस करोड़ रुपए की।
जितने भी विकास की बात कर रहे हैं सब इनके चहेते ठेकेदार हैं, वो उनके द्वारा ही भारी भ्रष्टाचार किया जा रहा, जिसके ऊपर ना तो ठेकेदार पर कोई कार्रवाई होती है, पूर्ण रूप से पेमेंट हो चुके हैं। जो कह रहे हैं कि पेमेंट रोका गया, पेमेंट किसी का रुका नहीं है, क्योंकि इनके चहेते ठेकेदार इसलिए पेमेंट भी नहीं रुक रहा है। छः महीने में कोई रोड बनती है तो उसके ऊपर कोई आप पेचवर्क या दूसरा कार्य नहीं कर सकते हैं। आप शहर के अंदर जितने नाले बने अमृत योजना में, उन नालों की दुर्दशा देखें, साल भर भी नहीं हुए, नालों की आधी दीवारें गिर गई हैं। जितनी रोडें बनी है फोर लेन के नाम पे उनकी दुर्दशा देखें।
कितने गड्ढे हैं, कितने लोग नागरिक परेशान है, बच्चे स्कूल जाने के लिए परेशान हैं और ये कह रहे भ्रष्टाचार नहीं।
सड़कें खराब है क्या वाकई ऐसा है?
बिल्कुल गलत बोल रहे हैं। पूरे शहर के अंदर कोई ऐसा क्षेत्र नहीं है जहां पे महापौर जी और विधायक जी के द्वारा विकास कार्य नहीं किया गया हो। पूरे शहर के विधायक और महापौर है, इसलिए कहीं कोई भेदभाव ना करके पूरे संपूर्ण नगर का विकास किया जा रहा है।
बहुत सारे काम अभी अधूरे दिख रहे हैं, दो बड़े ब्रिज अधूरे हैं, कब तक पूरे होंगे और कब तक जनता को राहत मिलेगी?
हर काम की एक सीमा अवधि होती है और वो काम अपनी सीमा अवधि में निश्चित रूप से पूरा हो जाएगा और जनता को उसका लाभ मिलने लग जाएगा।
जनता को तय समय में लाभ मिलेगा, ये कहना है भाजपा के जो पूर्व महापौर है उनका। और ये थी रतलाम की जो न्यूज़ एटीन की चुनावी चौपाल है, चुनावी जो ये नुक्कड़ है यहाँ पे। और आगे इसी तरह से हम आपको दिखाते रहेंगे, रतलाम ही नहीं madhya pradesh के बहुत से ऐसे शहरों में चुनावी चौपाल। तो रतलाम से न्यूज़ एटीन के लिए सुधीर जैन।